अस्सलाम वालेकुम मुल्तानी फ़ूड व्लॉग विद नाजिश में वेलकम. जी, आज हम बनाने लगे हैं बहुत आसान झटपट बनने वाली आसान सी मज़ेदार सी टेस्टी खट्टी मीठी imli ki chatni, जिसके लिए तकरीबन हाफ़ के जी के करीब मैंने एक इमली ली, उसको मैंने पानी में भिगो के दो से तीन घंटे के लिए रख दिया। पहले इमली को सिंपल पानी से वॉश कर लिया हल्का सा, उसके बाद फ़िल्टर वाला पानी लेके उसको मैंने एक बाउल में डाल के रख दिया दो से तीन घंटे के लिए। उसके बाद जी हम इसका पल्प प्यूरी इसको अलहदा कर लेंगे। ये देखिए मैंने क्या किया कि पहले इसको जिस पानी में इमली हमने भिगो के रखी थी उसी पानी में इसको अच्छे से मसला, मसलने के बाद मैंने इसको स्ट्रेनर से स्ट्रेन कर लिया और उसके बाद एक तीन से चार गिलास पानी मैंने और लिया जग में और थोड़ा थोड़ा पानी मैं डालती गई और इमली को अच्छी तरह मसलती गई और पल्प हमारा हमें अलहदा होता रहा, ठीक है। ये सारा खट्टा पानी वही है इमली वाला। टोटल इंग्रेडिएंट्स इसके चार हैं। इन चार इंग्रेडिएंट्स में हमारी imli ki khatti meethi chatni तैयार हो जाएगी। एक दफ़ा आपको फिर रिकैप कर देते हैं। ये हमारी हाफ़ के जी इमली थी जिसे हमने हल्के पानी से वॉश करके दो से तीन घंटे के लिए बाउल में रख दिया पानी डाल के, जिसमें अच्छी तरह डिप हो गई। उसके बाद हमने इसका पल्प अलग कर लिया। ये रहा इसका पल्प, ठीक है। और उसमें हमने थोड़ा सा पानी और भी शामिल किया था जिससे ये अच्छी तरह हमारा इमली का पल्प अलग हो गया और उसकी गुठलियाँ अलग हो गई। उसके बाद जी अब हमने एक सॉस पैन में डाल के इसे पकाने के लिए रख दिए। इसके इंग्रेडिएंट्स हैं, शक्कर है इसमें एक कप हम फुल भर के लेंगे। इसमें कुटी लाल मिर्च जाएगी डेढ़ टीस्पून, सौंठ जाएगी इसमें हाफ़ टी स्पून, नमक जाएगा इसमें वन टीस्पून, ठीक है। ये टोटल इसके इंग्रेडिएंट्स हैं। इमली पहले ही खट्टी है तो हम इसमें सिरका नहीं इस्तेमाल करेंगे और रमज़ान के हिसाब से भी ठीक है, आपके गले को भी ज़्यादा नहीं लगेगी और बहुत मज़े से हल्की सी खट्टी और मीठी सी चटनी हमारी रेडी हो जाएगी। अच्छा जी, पानी हमने सबसे पहले पकने के लिए रख दिया है। पानी में हल्का सा बॉयल आ चुका है तो अब हम क्या करेंगे, हम इसमें शक्कर शामिल कर देंगे। शक्कर शामिल करने के बाद हम इसमें डाल देंगे जी अब अपना नमक शामिल कर देंगे। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। कुटी लाल मिर्च भी हमने शामिल कर दी डेढ़ टीस्पून और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको पकने देंगे, ठीक है। अगर आप शक्कर की जगह गुड़ डालना चाहते हैं तो आप गुड़ का शीरा अलग से पानी में एक गिलास पानी में बनाएंगे और उसको पहले अच्छे से छान लेंगे, ठीक है। शक्कर साफ़ थी इसलिए मैंने डायरेक्ट शक्कर इसमें शामिल कर दी। तकरीबन बीस से पच्चीस मिनट हल्की आंच पे हम इमली का ये अपनी चटनी तैयार करेंगे। अभी ये पक रही है, आप देखें अभी काफ़ी पतली है तो इसको पकने देंगे और जब ये पकने के बिल्कुल करीब आ जाएगी तो हम इसमें सौंठ अपनी शामिल कर देंगे, ठीक है। ये देखिए अब हम इसमें अपनी सौंठ शामिल कर रहे हैं। ये शामिल करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और फ्लेम एक से दो मिनट के बाद हम ऑफ़ कर देंगे।
चटनी हमारी रेडी है। थोड़ा सा हमने इसको रूम टेम्परेचर पे आने दिया। उसके बाद जी हम इसको अपने बाउल में निकाल रहे हैं। मज़ेदार सी खट्टी मीठी imli ki chatni हमारी रेडी है। और देखिए बहुत मतलब देखने में बहुत टेस्टी लग रही है और बहुत मज़े की लग रही है। आपने ये रेसिपी ज़रूर बनानी है और अपनी अफ्तारी में इसको ज़रूर शामिल करना है और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखना है। अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं पर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टिन टिन बेल भी बजा दें और ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले और आप मेरी वीडियो शुरू से एंड तक ज़रूर देखा करें और लाइक शेयर भी ज़रूर किया करें। सब्सक्राइब एक दफ़ा फिर कह रही हूँ, करना नहीं भूलना। यह हमारी चटनी बिल्कुल रेडी है, बाउल में आ चुकी है। अब इसको हम टेस्ट करेंगे, मज़े की है बहुत। और इसके साथ ही मुझे दें इजाज़त। Multani food vlog with Nazish. अल्लाह हाफिज़।